Online trading scam करके Assam में दो हज़ार दो सौ करोड़ रुपया आदमी लोगों का लूट लिया, यानी चुना लगा दिया। और इसी पैसे से इन सारे फ्रॉड्स, इन सारे स्कैमर्स ने करोड़ों का संपत्ति बनाया। पांच करोड़ से ज्यादा पैसा का उन लोगों ने फ्लैट खरीदा, टी गार्डन बनाया, कंपनीज, फेक कंपनीज खोले, फिर उसके बाद करोड़ों का महंगे महंगे गाड़ियां खरीदा। उन लोगों का लाइफस्टाइल देखेंगे तो आप चौंक जाएंगे। चलिए एक झलक देखते हैं।
कहना तेनू कहना एक तू ही बस प्यार है मेरा कोई।
सुनने को बेकरार है। Hero number one हो नि हजुर गोर्खे खुकुरी, गोर्खे खुकुरी।
तो देख लिया इन लोगों का लाइफस्टाइल। अभी तक so far Assam police has busted thirty-eight peoples who are linked, who are involved to this scammer. This scam के साथ जितने भी लोग जुड़े हुए उन सारे लोगों को Assam पुलिस ने अरेस्ट कर चुके हैं और बहुत सारे लोगों को likely to arrest more and more. बहुत सारे लोगों का नाम अभी निकल के आ रहा है, तो सब लोग को धीरे धीरे करके अरेस्ट किया जा रहा है। तो क्या ट्रेडिंग हमारे इंडिया में लीगल है और इन लोगों ने किस तरीके से जाल बिछा के आदमी लोगों को फंसाया, क्या आप भी फंस सकते हो इसमें और इससे कैसे बचे, और क्या stockmarket और ये ट्रेडिंग सेम चीज है या अलग अलग चीज है, और क्या ये लीगल है, क्या आप लोग पैसा इन्वेस्ट करके आप लोग भी प्रॉफिट कमा सकते हैं यहाँ पे। तो सारा डिटेल्स आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। और इन लोगों का पनिशमेंट कितना साल का होगा, अगर कोई ऐसा फ्रॉड करता है तो कितने सालों का सजा हो सकता है या फाइन कितना हो सकता है, ये क्या बेलेबल ऑफेंस है या नॉन बेलेबल ऑफेंस है, सारा डिटेल्स आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। तो इसके पीछे का मेन जो एक्यूज है कौन है, वो मेन जो एक्यूज है वो सिर्फ बाईस साल का लड़का है, उसका नाम है Bishal Phukan. He is just twenty two years old from Dibrugarh. और उसी ने ये जितने भी स्कैम हुआ था ना उसके पीछे सिर्फ यही था, यही मेन आदमी था जिसके कारण ये सारे चीज हुआ। और उसके साथ साथ Swapnil Das who said to be the instructor of this scammer, जो ट्रेडिंग जो स्कैम हुआ था Assam में जो अभी चल रहा है, आप लोग को पता होगा, बहुत सारे लोगों ने देखा भी होगा न्यूज वगैरह में। तो Swapnil Das used to be the instructor of trading. ये ट्रेनिंग करता, ट्रेनिंग दिलाता था, आदमी लोगों को सिखाता था कि ट्रेडिंग कैसे करना है और पैसे कैसे अर्न करना है, सारा, सारा चीज ये इंस्ट्रक्टर था। वो गुवाहाटी में रहता था, गुवाहाटी में रह के ये ऑफिस चलाता था। यहाँ बहुत सारे लोग ट्रेडिंग के बारे में सीखने के लिए स्टूडेंट्स भी आते थे और ये सिखाता भी था लोगों को। और जहाँ पे ये सिखाता था, एज पर सोर्सेज पता चला कि वहाँ पे एक अपार्टमेंट, मतलब वहाँ पे ऑफिस लिया गया, वो कर लाखों का अपार्टमेंट है, मतलब लाखों का रेंट है, उसको रेंट पे लेके, उस ऑफिस को रेंट पे लेके ये लोग ये पूरा जो नेटवर्क था ये चला रहे थे और बहुत सारे लोगों को जुड़ा रहे थे। देखिए इसमें बहुत सारे लोग जुड़े हुए, टीम, एक टीम प्रॉपरली ये प्लान किया हुआ एक टीम था जिसमें आपका रंजीत काकोटी, हेमंत राभा, ऐसे कई सारे लोग जुड़े हुए थे इस स्कैम में। तो ये it have been running since three years, तीन सालों से चलते हुए आ रहा था, लेकिन किसी को, आदमी लोग को पता नहीं था। तो अब जाके ये स्कैम डिस्क्लोज हुआ है। तो देखिए आदमी लोगों को ये लोग जाल में कैसे फंसाते थे और कैसे इन्वेस्ट कराते थे। देखिए ये लोग क्या करते थे, एक क्लाइंट्स को पकड़ते थे, एक क्लाइंट्स को पकड़ के उन लोगों को कन्विंस किया जाता है और कहा जाता है कि आप लोगों को, आप लोग अगर यहाँ पे ट्रेडिंग पे आप लोग इन्वेस्ट करेंगे तो आपको थर्टी टू फिफ्टी परसेंट आपको इंटरेस्ट में मिलेगा विद इन सिक्सटी डेज। तो ये सपना प्रॉमिस दिया जाता है और बहुत सारे लोगों को ये ये लोग करा भी देते हैं, प्रॉफिट दे भी देते हैं, sixty with in sixty days के अंदर में लोग को प्रॉफिट करा के दे भी देते हैं। और उसके बाद आदमी लोग सोचते कि अरे भाई पैसा तो डबल हो गया, और सब लोग का इच्छा होता है कि पैसा मैं कैसे डबल करूं।
एक स्कीम है, अमीरों की स्कीम मेरे हाथ लगी है। पच्चीस दिन में पैसा डबल,
पच्चीस दिन में पैसा डबल, तो मुझे भी डबल कराना है पैसा।
करूं। तो ये जो डबल वाला जो खेल है ना, तो सब लोग का इंटरेस्ट और बढ़ जाता है, तो ज्यादा से ज्यादा लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो सोचते हैं कि अरे भाई पैसा डबल हो जाएगा मेरा। तो इसी पैसे को डबल करने के चक्कर में ये सारे लोग फंस गए थे, क्योंकि सब लोग चाहते हैं कि मेरा पैसा डबल हो, ज्यादा से ज्यादा पैसा होगा तो मैं बहुत सारी चीजें कर सकूंगा, और सब लोग पैसा के पीछे भागते रहते
इक्कीस दिन में पैसा डबल, उसके और इक्कीस दिन बाद पैसा चार गुना, उसके और इक्कीस दिन बाद पैसा उसके
आठ गुना, सोलह गुना।
हैं। तो ये लोग लार्जर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। लार्जर इन्वेस्टमेंट करने के लिए बहुत सारे लोग जमीन बेच के ये वो करके जो भी बैंक बैलेंस जितना भी लोन वोन लेके सब लोग पैसा को डाल रहे थे। वहां पे क्या कर रहे थे, पैसा को डाल रहे थे, जो कि वो फेक था, जो कि वो स्कैम था, आदमी लोग को पता नहीं था। पहले पहले प्रॉफिट दिया जाता है तो ये लोग सोचते हैं कि हाँ भाई तो सही बात है। फिर ये लोग ने फिर इन लोगों ने फिर दूसरे को बोला, दोस्त से लेके रिलेटिव्स वगैरह को बोला, सारे लोगों को जुड़ा दिया, तो सारे लोगों का पैसा कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे जा रहा है, क्या हो रहा है, स्कैम हो रहा है। तो इन लोगों को पता नहीं था। तो इस तरीके से ये लोग जाल में फंसाते थे। तीन सालों से ये फंसा के आते आते टोटल इन लोगों ने, मैंने बोला ही था ना कि Bishal phulon सिर्फ बाईस साल की उम्र में उसने दो हज़ार दो सौ crore, it's not a joke, it's a large amount man, दो हज़ार दो सौ करोड़ इनकम कर लिया था, मतलब स्कैम करके इन लोगों का पैसा लूट लिया था। तो ऐसे करके कलेक्ट करते करते आसाम से फिर अलग अलग स्टेट्स के लोगों को जुड़ा के इन्वेस्ट करा के दो हज़ार दो सौ करोड़ का स्कैम कर दिया था, लूट लिया था सबका पैसा। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आदमी लोगों को जाल में फंसा के किस तरीके से आदमी लोग का पैसा लूटा गया, बर्बाद कर दिया
और सारा माल उनका लेके निकल जाएंगे, और ये शहर छोड़ के, ये चाल छोड़ के निकल जाएंगे और मस्त में कैश करेंगे। <laughs> पैसा ही पैसा होगा।
दिया गया। उसके बाद धीरे धीरे करके क्या हुआ, कैसे ये आदमी लोग को कैसे पता चला, देखिए पहले तो ये इंटरेस्ट में घुमा देता था, लेकिन बाद में धीरे धीरे करके बहुत लोगों का पैसा ये घुमा नहीं रहा था, क्योंकि उस पैसे से ये लोग ऐश कर रहे थे, दुबई में जा रहे थे, कहाँ कहाँ घूमने जा रहे थे, कहाँ कहाँ इन्वेस्ट करके, मतलब इन लोगों का पैसा लौटा नहीं रहे थे, इंटरेस्ट में देंगे ऐसा प्रॉमिस किया जाता था, लेकिन वो प्रॉमिस नहीं फुलफिल कर रहे थे, इन लोगों का पैसा चला गया। तो जिस कारण से इन लोगों ने एफ I R register किया, बहुत सारे लोगों ने एफ I R launch की इन लोगों के अगेंस्ट में। उसके बाद जाके आ, पुलिस ने जब इंक्वायरी किया, जब इन्वेस्टिगेशन किया, पता चला कि ये लोग स्कैम कर रहे हैं। तो it's a big scam.
कितना बिग स्कैम आप सोच के देख सकते हैं। आपके पास बैंक बैलेंस दस दस लाख रुपया है, आपका दस लाख रुपया उड़ा उड़ा देगा तो आप क्या करेंगे? आप तो रास्ते में आ जाएंगे ना, सड़क पे आ जाएंगे। तो ऐसा ही हुआ था पूरे आसाम के लोगों के साथ और जो भी इस फ्रॉड में जो फंसे थे इन लोगों के साथ यही हुआ था। तो अभी आसाम पुलिस ने बहुत सारे लोगों को जो जो जुड़े हुए इसके साथ सब लोगों को अरेस्ट कर रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा अरेस्ट कर रहे हैं। मैंने बोला था कि अड़तीस लोगों को अभी तक सो फार अरेस्ट किया जा चुका है और बहुत सारे लोगों का नाम निकल के आ रहा है। और आप लोग को बता, और अभी भी एक लड़की फरार है, अभी तक आसाम पुलिस सी I D पकड़ नहीं पाई है। उसका नाम है कोरियोग्राफर Sumi Borah. आ, वो अपने आप को कोरियोग्राफर बोलती है, एक्ट्रेस भी है वो। बहुत सारे उसने म्यूजिक वगैरह म्यूजिक वीडियो वगैरह किया, यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, यही है Sumi Borah. अभी तक वो फरार है, अपने घर से भाग के कहीं कहाँ पे गई हुई छुपी हुई है किसको पता नहीं है। पाँच छः दिन हो चुका है, अभी तक आसाम पुलिस सी I D के लोग पकड़ नहीं पाए। तो ये अभी फरार है, भागी हुई है। तो ये जो फरार है ना Sumi Borah, ये भी इस जो टोटल जो स्कैम है ना इसके साथ जुड़ी हुई थी। उसने उदयपुर में जाके करोड़ों का शादी किया था जो आदमी लोग सोच भी नहीं सकते थे, और फ्लाइट्स का लाखों का खर्चा इसी पैसा से किया था, और लाखों का गाड़ी, लाखों का अंगूठी, डेढ़ डेढ़ करोड़ का उसने ए, मतलब जो रिंग होता है ना, रिंग पहना था, डायमंड का रिंग वगैरह पहना, ऐसे कई सारे प्रॉपर्टीज उसने भी बनाए थे, बना के रखी थी, एक जमीन जगह जगह में जमीन खरीद के। लेकिन अभी वो भागी हुए, फरार है। तो ये भी इलीगल काम कर रही थी, तो इसको भी बहुत जल्द पकड़ लिया जाएगा क्योंकि कानून का हाथ लंबा होता है, कहते हैं ना। तो जितने भी जो मेन मेन जो फ्रॉड्स थे उन सारे लोगों को अरेस्ट किया जा चुका है। जैसे कि मैंने बोला Swapnanil Das, Bishal phulon बोल बोलिए आप, राफा बोलिए जो मैंने बोला था, और फिर आपका रंजीत काकोटी, अच्छा। तो इन इन सारे लोगों को फोर्थ ऑफ सितंबर में ऑलरेडी अरेस्ट किया जा चुका है और थ्री डेज पुलिस कस्टडियल पे इन लोगों को लिया गया है। तो पनिशमेंट कितना होगा, कितना साल का सजा होगा और फाइन्स कितना देना पड़ सकता है, आप लोग को बताओ कि under section three sixteen criminal breach of trust and three eighteen under section three eighteen I P C, इसके अंदर में चीटिंग एंड डिसीट के uh, जो सेक्शन है उस ये सारे लगाए गए हैं इन लोगों को। तो इन लोगों का सजा कितना साल का होगा, तो देखिए अंडर सेक्शन थ्री सिक्सटीन दस साल का सजा होता है, लाइबल तो फाइन भी हो सकता है। थ्री एटीन चीटिंग एंड जो डिसीट का था वो पाँच साल तक भी हो सकता है या फाइन भी देना पड़ सकता है। तो ये डिपेंड करेगा कि कोर्ट क्या ऑर्डर देती है। तो इन सारे लोगों को अरेस्ट करके अभी कस्टडी पे रखा गया, तीन डे थ्री डेज कस्टडी पे अभी रखा गया। देखिए अभी भी फर्दर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और बहुत सारे लोगों को अभी भी ज्यादा से ज्यादा नंबर्स को अरेस्ट किया जा रहा है और ये नंबर्स बढ़ते जा रहे हैं। Now coming to the conclusion, is trading legal in India? इसका आंसर है no. Trading is totally illegal and ban in India. अगर आप लोग ट्रेडिंग करते हो इलीगली, अगर ट्रेडिंग करते हो, ये इलीगल तो है ही। अगर आप लोग ट्रेडिंग करते हैं और आप लोग के खाते में पैसा इलीगली आ रहा है, ये जब पता चल जाएगा तो आप लोगों को under the foreign exchange management act, जिसको फीमा कहते हैं, दस हजार रुपया का फाइन देना पड़ सकता है, यानी तो आपको पांच साल का सजा। And it's a non bailable offence, ये नॉन बेलेबल ऑफेंस है, तो आप बहुत सालों तक जेल पे सड़े रहोगे। तो इससे अच्छा है आप लोग ट्रेडिंग, अगर कोई सोच रहा है ट्रेडिंग करने के लिए सोच रहा है, ऑनलाइन ट्रेडिंग करने के लिए सोच रहा है, आप लोग मत कीजिए। और मैं आप लोग को कहना चाहता हूँ कि हाँ, ट्रेडिंग आप लोग कर सकते हैं, लेकिन अगर आरबीआई की तरफ से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से अगर आप ऑथराइज पर्सन हो, अगर आप ऑथराइज हो, आपको अगर ऑथराइजेशन दिया जाता है then आप खेल सकते हो। अगर आप ऑथराइज पर्सन नहीं हो तो आप नहीं खेल सकते हो। मैं एकदम सिंपल भाषा में समझा रहा हूँ। ओके, आप लोग को बताऊँ कि जो ट्रेडिंग है ना, ये एक गैम्बलिंग ऐप है, ये इलीगल है इंडिया में। आप अगर ऑथराइज हो, अगर आर बी आई से आप लोग को परमिशन दिया जाता है तो तभी जाके आप खेल सकते हो। तो देखिए, जो मैं फॉरेक्स ट्रेडिंग की जो बात कर रहा था, ये फॉरेक्स ट्रेडिंग बहुत सारे देश में लीगल है, लीगल माना जाता है, वहाँ पे खेला जाता है, वहाँ पे टोटली लीगल है। मतलब वहाँ पे C F T C, N F A वहाँ पे रेगुलेट करते हैं, तो it's totally legal in many countries like आप यू एस ए में, यू के में, इंडोनेशिया में, ऑस्ट्रेलिया में, जापान में, ऐसे एटसेट्रा कई सारे देश है जहाँ पे फॉरेक्स ट्रेडिंग को लीगल माना जाता है, बट हमारे इंडिया में इलीगल है। ओके, और क्या stockmarket लीगल है हमारे इंडिया में? देखिए, stock market is legal in India under the S E B I, Security and Exchange Board of India Act nineteen ninety two, फिर अब कंपनीज एक्ट टू थाउजेंड थर्टीन, ये सारे से ये लीगल लीगलाइज किया गया, ऑथराइज किया गया। तो stock market is legal in India. आप जैसे कि एंजल ग्रो बोलिए, आप एलिस ब्लू बोलिए, आप ऑक्टा बोलिए, आप ग्रो, ये सब आप लोगों ने देखा भी होगा, सुना भी होगा। तो ये सारे क्या है, लीगल है, आप लोग खेल सकते हैं। एंड यहाँ पे क्या है कि you are the owner, आप कभी भी शेयर को खरीद सकते हो। You can buy share and you can sell your share. Share जो होता है ना, शेयर खरीद के हम लोग शेयर को फिर बेच देते हैं। तो यहाँ पे आप खुद इन्वेस्ट करके आप खेल सकते हो, ये टोटली लीगल है हमारे इंडिया में। तो I hope आप लोग को समझ में आ चुका होगा कि आ, ये स्कैम क्या था, किस किस को अरेस्ट किया गया है और कैसे आदमी लोग को किस तरीके से जाल में फंसाया जाता है, आप लोग कैसे बच सकते हो। मैं सारा चीज़ आप लोग को थोड़ा थोड़ा बताने की कोशिश किया। ऐसे आप लोग को बहुत सारे लालच दिया जाएगा कि आपका पैसा डबल होगा, ट्रिपल होगा, पांच बल होगा, तो इसमें आपको भरोसा नहीं करना। अगर ऐसा होता है तो क्या हो जाता दुनिया में, आप सोच सकते हो, आप समझ रहे हो ना। तो आपको इस सारे जाल पे नहीं फंसना है। आपको लालच आदमी को बर्बाद कर देता है। अगर आप लालच पे फंसोगे, पैसे के लालच पे फंसोगे तो आपको जिंदगी मतलब सुन कर दे सकता है, बर्बाद हो सकता है, आपका ब्लैकआउट हो सकता है आपका जिंदगी। तो be aware from all such scams. ऐसा बहुत सारे स्कैम्स मार्केट में हैं, आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन आपको बिलीव नहीं करना है। और आप लोग को मैंने समझा दिया कि ट्रेडिंग लीगल है कि नहीं, और फिर आपको मैंने बताया कि stockmarket लीगल है कि नहीं, आप लोग यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो कि नहीं, स्टॉक पे पैसा लगा सकते हो। सारा चीज सारा डिटेल्स आप लोग को बताने की कोशिश किया। I hope आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। सो, अगर ज़्यादा बोलूंगा तो बहुत लॉन्ग हो जाएगा वीडियो। अगर आप लोग स्टॉकमार्केट और ट्रेडिंग के बारे में और जानना चाहते हैं तो मुझे अगर पाँच सौ अगर कमेंट्स आता है, आप लोग रिक्वेस्ट करेंगे तो मैं इसके बारे में वीडियो बनाने वाला हूँ। सो, मिलेंगे अगले ऐसे इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के साथ। अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पे देख रहे हो तो फॉलो कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन ट्रेंडिंग टॉपिक के बारे में वीडियो बनाते रहता हूँ।